सीएम केजरीवाल के माफी मांगने का सिलसिला जारी है। आज भी उन्होंने तीन लोगों से माफी मांगी है, नितिन गडकरी, कपिल सिब्बल और अमित सिब्बल। साथ ही साथ डिप्टी सीएम ने भी माफी मांगी है। अभी डिप्टी सीएम का बयान आया है कि हम इसको नाक की लड़ाई नहीं बनाना चाहते, ईगो की लड़ाई नहीं बनाना चाहते और जनता का काम करना चाहते हैं। कपिल से बात करते हैं कपिल मिश्रा से। कपिल जी, किस तरह से इसको देखते हैं? क्या ये रणनीति है कि अपने आप को बेचारा बताना, मजबूर बताना, सिस्टम का विक्टिम बताना?
देखिए, मजबूर और बेचारे कैसे हो गए? इन्हीं आरोपों को लगा लगा के पूरा संगठन और पार्टी बनाई, इन्हीं आरोपों पर वॉलंटियर भर्ती किए गए, इन्हीं आरोपों पर करोड़ों रुपए का चंदा लिया गया, चुनाव लड़ा गया, वोट लिया गया, एनआरआईज आए जिन्होंने चुनाव प्रचार किया। तो आप अचानक बेचारे हो गए और उन जिन लोगों ने अपना घर बार सब छोड़ा, दुश्मनियां ली, उनका क्या? अगर माफ़ी मांगनी है तो वोटर से माफ़ी मांगिए, चंदा देने वाले से माफ़ी मांगिए, चुनाव प्रचार करने वाले से माफ़ी मांगिए। और अगर सब कुछ ही झूठ था, आज तक आपने जो भी बोला कपिल सिब्बल के बारे में, गडकरी के बारे में, मजीठिया के बारे में, शीला के बारे में, अंबानी के बारे में, अडानी के बारे में, तो अब आप सार्वजनिक जीवन में क्या कर रहे हैं? फिर आपको घर बैठना चाहिए या फिर आपको इलाज कराना चाहिए।
अरुण जेटली से माफी के मामले में चुप्पी साधी हुई है अभी भी। सब लोगों का नाम आता है, जब लास्ट क्वेश्चन पूछते हैं कि अरुण जेटली वाला ज़्यादा क्योंकि मैच्योर्ड हो चुका है मामला, तो चुप्पी साध लेते हैं। क्या ये भूमिका बांधी जा रही है कि बाद में एकदम से उससे ही माफ़ी मांग लेंगे?
देखिए, मेरे को तो लगता है माफ़ी तो मांगेंगे। जब वो ये कह रहे हैं कि उन्होंने आज तक जो भी बोला वो सिर्फ झूठ बोला और झूठ के सिवाय कुछ नहीं बोला, तो माफ़ी तो उन्हें वहाँ भी मांगनी पड़ेगी और यहाँ भी। जहाँ तक गडकरी जी के मामले की बात है तो ये तो लगभग एक साल पहले से ही उनके घर जाके माफ़ी मांग चुके थे, ये तो केवल एक फॉर्मेलिटी है। और गडकरी जी केस को भी परस्यू नहीं कर रहे थे, कोर्ट में बिल्कुल शांत केस पड़ा हुआ था। तो असली जो मामला है माफ़ी का वो जेटली जी वाले मामले में ही सामने आएगा। लेकिन मैं केवल इतना कहना चाहता हूँ कि इतिहास में दो लोगों की माफ़ी बड़े बड़े अक्षरों में लिखी जाएगी, एक बाबा राम रहीम की माफ़ी जो मशहूर थी उनकी गुफा में होने वाली, और अब केजरीवाल की माफ़ी मशहूर होने वाली है दुनिया में।
कोई लोग विश्वास ना करें क्योंकि चुनाव ऐसा नहीं है कि आखिरी था आम आदमी पार्टी ने लड़ा और आखिरी आरोपी भी नहीं लगाया, आगे भी लगाएंगे।
नहीं, अभी भी लगा रहे हैं। अगर आप सदन में देखें तो अधिकारियों के ऊपर अभी भी इल्जाम लगाए जा रहे हैं, आप इससे मिल गए, आप उससे मिल गए। दिल्ली में तरह तरह के इल्जाम लोगों के ऊपर लगाए जा रहे हैं, तो वो सिलसिला तो बंद हुआ नहीं है। पुरानी हर एक बात को झूठ माना जा रहा है, तो आगे वाली किसी बात पर कोई भरोसा कैसे करेगा? मुझे लगता है क्रेडिबिलिटी खत्म हुई है। और सबसे बड़ी बात यह है कि इस प्रकार की राजनीति हम लोगों ने या देश ने कभी देखी ही नहीं है कि आप ये बोले कि आपने चुनाव में जो भी कुछ बोला, वोटर से जो भी कुछ बोला, फेसबुक पे, इंटरनेट पे, ट्विटर पे, अखबारों के इंटरव्यू में, टीवी में जो भी कुछ बोला वो सब कुछ झूठे और आप इसे लिख कर दे रहे हैं। ऐसे व्यक्ति को मेरे को लगता है कि कहीं ना कहीं इलाज की भी जरूरत पड़ेगी।
तो विपक्ष के साथ साथ पुराने साथियों के भी हमले तेज हो गए हैं। कैमरामैन पवन के साथ तरुण कालरा, टोटल न्यूज़, दिल्ली।